सो गुड मॉर्निंग गाइस, और चलिए आज का रिवीजन वाला सेशन हमारा स्टार्ट करते हैं। बताइए वर्ल्ड हैप्पीनेस डे कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 20 मार्च को। और अभी वर्ल्ड हैप्पीनेस की जो रिपोर्ट आई थी, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स जो आया था, उसमें भारत 139 नंबर पे था, फिनलैंड इसमें टॉप पे था। फिर बताइए जनवरी का ICC men's player of the month का अवार्ड किसने जीता था? तो आंसर होगा ऋषभ पंत ने। अच्छा, अगर हम बात करते हैं कि जनवरी मंथ में ही महिलाओं का सम्मान किसने जीता, तो महिलाओं में जीता था शबनम इस्माइल ने, जो कि साउथ अफ्रीका की है। अगला प्रश्न भी इसी का है, फरवरी मंथ का पुरुषों का सम्मान किसने जीता? ICC men's player of the month की बात कर रहे हैं मतलब, तो आर अश्विन आंसर होगा। और महिलाओं में बात करेंगे तो टेमी बेमोंट ने, जो कि इंग्लैंड की प्लेयर है। उसके अलावा मार्च और अप्रैल का भी मिल चुका है। और मार्च का याद रखना मैं बता देता हूं, पुरुषों का तो भुवनेश्वर कुमार ने जीता और महिलाओं का लिजेल ली ने जीता, जो कि साउथ अफ्रीका से ही है। अब अप्रैल का आप टाइप करके बताओ, कमेंट बताओ कमेंट बॉक्स में, अप्रैल का पुरुषों और महिलाओं का ये सम्मान किसने जीता था। देखते हैं किस किस को याद है। अगला प्रश्न बताइए, मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना को किस राज्य ने शुरू किया? सभी को स्वास्थ्य बीमा देने की ये योजना है, तो आंसर होगा Rajasthan ने। इलाहाबाद बैंक का विलय किसमें हो गया है? ये इंडियन बैंक में हो गया। ये वाले क्वेश्चन भी आपको याद होने चाहिए, जैसे कि इलाहाबाद बैंक का तो आपको पता लग गया इंडियन बैंक में हो गया। अगर आपसे पूछा जाए सिंडिकेट बैंक का किसमें हो गया, तो केनरा बैंक में हो गया। आपको याद होगा आंध्रा बैंक और कॉरपोरेशन बैंक का विलय हुआ था, मर्जर हो गया था किसमें? यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में। और ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का किसमें हो गया? पंजाब नेशनल बैंक में हो गया, ये भी याद रखो। फिर अगला प्रश्न है, अमेरिका के पहले अश्वेत रक्षा मंत्री कौन बने हैं? लॉयड ऑस्टिन बन गए। और वहां की पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? फाइनेंस मिनिस्टर जेनेट येलेन बनी है। और अभी वहां पे नए विदेश मंत्री कौन बने हैं? एंथोनी ब्लिंकन। वहां पे विदेश मंत्री को सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बोलते हैं और डिफेंस मिनिस्टर को डिफेंस सेक्रेटरी बोलते हैं। और अटॉर्नी जनरल बने वहां के मैरिक गारलैंड। भारत के अटॉर्नी जनरल कौन है? के के वेणुगोपाल है। अच्छा, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के चेयरमैन का नाम बताइए। श्रीकांत माधव वैद्य। और विश्व गौरैया दिवस, वर्ल्ड स्पैरो डे हमने मनाया अभी 20 मार्च को, जिसकी थीम थी आई लव स्पैरो। बताइए विश्व मुख स्वास्थ्य दिवस, वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 20 मार्च को। इसकी क्या थीम थी? Be proud of your mouth. बताइए चमेली देवी पुरस्कार 2020 किसने जीता है? तो आंसर होगा नीतू सिंह ने। बढ़ते हैं आगे। और हाँ गाइस, देखिए इंडिया के टॉप बैंक एडुकेटर्स एक बार फिर Unacademy पर आपके लिए ला रहे हैं ढेर सारी FREE CLASSES। तो Unacademy की हर क्लास कंडक्ट की जाती है आपके बैंक की हर परीक्षा की तैयारी को और भी ज़्यादा मजबूत करने के लिए। और ये सारी FREE CLASSES आपको मिलेंगी Unacademy पर, जहां पर आप अपने फेवरेट टीचर के साथ अपने घर से अपने पर्सनल शेड्यूल के हिसाब से पढ़ सकते हैं। और Unacademy की हर क्लास आप लाइव नहीं तो बाद में रिकॉर्डेड सेशन के द्वारा भी अटेंड कर सकते हैं।
और अगर आप चाहें तो क्लास को डाउनलोड करके ऑफलाइन भी देख सकते हैं और आप लाइव क्लास में आस्क अ डाउट फीचर के द्वारा टीचर से अपने डाउट भी क्लियर करवा सकते हैं। और आप लाइव क्विजेज और टेस्ट सेशन भी अटेंड कर सकते हैं, जहां पर आपको अपनी लाइव रैंकिंग भी देखने को मिलेगी। और Unacademy पर टोटल 12 भाषाओं में क्लासेस कंडक्ट होती है, तो आप अपनी फेवरेट भाषा में क्लास अटेंड कर सकते हैं। आप अपने टीचर के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं, लाइव पोल में पार्ट ले सकते हैं और ये सभी फीचर आपको मिलेंगे एक ही प्लेटफॉर्म पर, एक ही सब्सक्रिप्शन के साथ। तो आज ही सब्सक्राइब करें Unacademy पर और इन सभी बेनिफिट्स का लाभ उठाइए। और हाँ देखिए, अगर आप मेरा कोड जो कि है CRACKEXAM10 यूज़ करते हैं तो आपको एडिशनल 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलता है। तो आपको इन सभी क्लासेस के जो लिंक हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहां जाकर के आप इन सब का बेनिफिट उठा सकते हैं। अभी हम बढ़ते हैं आगे। चलिए अब डेज की बात करते हैं। बताइए इंटरनेशनल नर्स डे कब मनाया? तो आंसर होगा 12 मई को और इसकी थीम थी nurses a voice to lead nursing the world to health. फिर बताइए इंटरनेशनल फैमिली डे, ये हम 15 मई को मनाते हैं। इसकी थीम थी फैमिलीज इन डेवलपमेंट। लेकिन फैमिली को लेकर के एक और डे आपको याद होना चाहिए, international day of family remittance, यानी कि अंतरराष्ट्रीय परिवार प्रेक्षण दिवस, जो 16 जून को होता है। फिर बताइए राष्ट्रीय डेंगू दिवस कब होता है? ये 16 मई को होता है। 16 मई को तो इस सिक्किम का स्थापना दिवस भी होता है ना। और इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट ये भी 16 मई को होता है। अब बताइए वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे, विश्व उच्च रक्तचाप दिवस, ये होता है 17 मई को। इसकी थीम थी measures your blood pressure control it live long. अब बताइए इंटरनेशनल म्यूजियम डे कब होता है? ये 18 मई को होता है। इसकी थीम थी museum for equality diversity and inclusion. फिर बताइए विश्व माप विज्ञान दिवस, वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे कब होता है? ये 20 मई को होता है और इसकी थीम थी मेजरमेंट्स फॉर ग्लोबल ट्रेड। फिर बताइए विश्व मधुमक्खी दिवस कब होता है? ये भी 20 मई को ही होता है और इसकी क्या थीम थी? बी एंगेज्ड। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, international day of biological day, ये 22 मई को होता है। इसकी थीम थी our solution are in nature. और वर्ल्ड थायराइड डे कब होता है? ये 25 मई को होता है। याद रखना थायराइड हमारे शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी यानी कि एंडोक्राइन ग्लैंड होती है। वैसे वर्ल्ड हंगर डे कब होता है? 28 मई को होता है। तो अब हम लोग पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। फिर बताइए किसने पुर्तगाली grand prix formula one race को जीता था? तो आंसर होगा लुइस हैमिल्टन ने। ये ब्रिटेन के रहने वाले हैं और ये किस कार कंपनी के ड्राइवर हैं? तो मर्सिडीज के ही।
अब बताइए आरबीआई के नए डेप्यूटी गवर्नर कौन बने? टी रविशंकर। और ये बीपी कानूनगो की जगह आए थे जो कि रिटायर्ड हो गए। वैसे चार डेप्यूटी गवर्नर है, एक तो टी रविशंकर हो गए, एक माइकल देवव्रत पात्रा है, एक महेश कुमार जैन है जिनका भी कार्यकाल बढ़ा दिया गया, और एक एम राजेश्वर राव है। आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर है शक्तिकांत दास, पच्चीसवें नंबर के हैं ये। फिर बताइए वर्ल्ड ट्यूना डे कब मनाया जाता है? ट्यूना एक प्रकार की मछली है और ये हम दो मई को मनाते हैं। और वैसे इस बार हमने दो मई को वर्ल्ड लाफ्टर डे भी मनाया, लेकिन याद रखना वर्ल्ड लाफ्टर डे हम हर साल दो मई को नहीं मनाते, मई के पहले रविवार को मनाते हैं, और इस बार पहला रविवार दो मई को आया। अब बताइए किसने ऑक्सीजन ऑन व्हील्स नाम की पहल को शुरू किया? अब देखो यहाँ तो आपको आंसर लिखा हुआ मिल रहा है आनंद महिंद्रा जी ने, जो कि महिंद्रा ग्रुप के चेयरमैन है। इसी नाम से एक अभियान शुरू किया था किस राज्य ने? हरियाणा ने। हरियाणा के करनाल से शुरू किया गया था, है ना। मतलब राज्य में किसी भी एरिया में अगर ऑक्सीजन की किल्लत आती है तो ट्रकों में ट्रकों में ऑक्सीजन भरी होती है और फटाफट वहां पे उसको लेकर के जाया होता है। अब बताइए किसने पोर्शे टेनिस ग्रैंड प्रिक्स 2021 का खिताब जीता? तो आंसर होगा एशले बार्टी ने, और ये ऑस्ट्रेलिया के टेनिस प्लेयर हैं। और विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, ये हमने मनाया तीन मई को। थीम थी information as a public good. अच्छा बताओ वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जो आया था उसमें भारत किस नंबर पे था? 142 नंबर पे था, टॉप पे नॉर्वे था। और भारत में सड़क और राजमार्ग क्षेत्र में एफडीआई की अनुमति की सीमा को कितना कर दिया गया या कितनी हो गई है? सौ प्रतिशत। मतलब इस क्षेत्र में, भारत में सड़क और राजमार्ग के क्षेत्र में कितना इतना एफडीआई आ सकता है? Hundred percent foreign direct investment. और पिछले वित्त वर्ष में 2020-21 में सबसे ज़्यादा एफडीआई भारत में कहाँ से आया? तो सिंगापुर से। और भारत में किस राज्य में आया पूछेंगे तो गुजरात आंसर करना। बताइए किस कंपनी ने दुनिया का सबसे बड़ा हवाई जहाज बनाया है जिसका नाम रखा है रॉक? तो आंसर होगा स्ट्रेटो लॉन्च, ये अमेरिकी एरोस्पेस कंपनी है। और वॉरसॉ मम्मी प्रोजेक्ट में पहली बार किस प्रकार की मम्मी की खोज की गई? Pregnant mummy. बताइए भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क कहाँ पे खुला है? तो आंसर होगा तेलंगाना में। और कहाँ पे गुड़ महोत्सव, जिसको जयगिरी महोत्सव भी बोलते हैं, ये मनाया गया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश के लखनऊ में। अब बताइए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत और किस देश के बीच में मैत्री सेतु का उद्घाटन किया था? 9 मार्च को किया था ये, बांग्लादेश और भारत के बीच में, जो कि त्रिपुरा के सबरूम और बांग्लादेश के रामगढ़ को जोड़ेगा। इसकी लंबाई है 1.9 किलोमीटर। अब बताइए किस राज्य की सरकार ने वर्ष 2021 को शिक्षा का वर्ष के रूप में घोषित किया था? तो आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल ईटानगर है, मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू और गवर्नर है बीडी मिश्रा।
बताइए आर्मी इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा डॉक्टर रमन गंगा खेडकर को। अब बताइए अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 8 march को। इसकी थीम थी women in leadership achieving an equal future in a COVID nineteen world. याद रखना एक राष्ट्रीय महिला दिवस भी होता है, नेशनल वुमेन डे, वो 13 फरवरी को होते हैं। और महिलाओं को लेकर के एक और दिन आपको याद रखना है, अंतरराष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस, वो 15 अक्टूबर को होता है। अब बताइए Asia Pacific rural and agriculture credit association के नए अध्यक्ष कौन बने? तो आंसर होगा जी आर चिंताला। बताइए किस बीमा कंपनी ने बिजनेस किस्त सुरक्षा कवर को लॉन्च किया? तो आंसर होगा H D F C Ergo ने, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके सीईओ रितेश कुमार है। अच्छा, भारत की पहली महिला लोको पायलट का क्या नाम है? सुरेखा यादव है। और मध्य प्रदेश की अभी एक दिन की गृह मंत्री कौन बनी थी? मीनाक्षी वर्मा बनी थी। चलो ये बताओ उत्तराखंड में एक दिन की मुख्यमंत्री कौन बनी थी? कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ कौन बनी थी। तो अब हम लोग रिवाइज करेंगे कल के Current Affairs को। बताइए किसने होम इन द वर्ल्ड नाम की बुक को लिखा है? तो आंसर होगा अमर्त्य सेन ने। अच्छा, अमर्त्य सेन को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? 1998 में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला था। और भारत रत्न उसके जस्ट एक साल बाद 1999 में भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान इनको मिला था। और अभी कुछ दिन पहले इन्हें सोशल साइंस कैटेगरी में प्रिंसेस ऑफ ऑस्ट्रियन गार्ड सम्मान भी मिला था। बताइए विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड ब्लड डोनर डे 14 जून को मनाते हैं। और इस बार इसका मेजबान देश रहा था इटली। और 14 जून को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि जन्मदिन होता है किसका? कार्ल लैंडस्टीनर का। और ये कौन थे? इन्होंने खोज की थी रक्त समूह ब्लड ग्रुप्स की। फिर बताइए अभी किस बैंक ने घर घर राशन कार्यक्रम को शुरू किया? तो आंसर होगा आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। इसके सीईओ वी वैद्यनाथन है। अंकटाड की अभी पहली महिला महासचिव बनी है कौन? रेबेका ग्रिन्सपन, पहली महिला है ये जो ये पद संभालेंगी। अंकटाड का हेडक्वार्टर मिलेगा जेनेवा स्विट्जरलैंड में। और अंकटाड मतलब क्या होता है फुल फॉर्म इसकी? United Nation Conference on Trade and Development. बताइए किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री कोरोना बाल कल्याण योजना की घोषणा की है? तो आंसर होगा Rajasthan. एनविजन किस अंतरिक्ष एजेंसी का मिशन है? तो ये यूरोपियन स्पेस एजेंसी का है, जिसका मुख्यालय आपको मिलेगा पेरिस फ्रांस में। और एनविजन याद रखना ये एक ऑर्बिटल मिशन है जिसमें ये जो है शुक्र ग्रह जो वीनस है उसके चक्कर लगाएगा। इसे वैसे लॉन्च किया जाएगा 2030 में। अब बताइए जीएसटी काउंसिल की जो अभी चौवालीसवीं बैठक हुई, इसमें ब्लैक फंगस की जो दवा है ना एम्फोटेरिसिन बी, उस पर कितने प्रतिशत टैक्स लगाने का निर्णय लिया गया, किस स्लॉट के अंदर रखा गया?
ज़ीरो परसेंट जीएसटी स्लॉट में उसको रखा गया है। और जीएसटी काउंसिल की अध्यक्षता कौन करता है? वित्त मंत्री जो है निर्मला सीतारमन। और और ब्लैक फंगस का दूसरा नाम क्या है? म्यूकोरमाइकोसिस। अच्छा बताइए किस संस्थान के प्रोफेसर ने विस्फोट प्रतिरोधी हेलमेट के लिए एनएसजी पुरस्कार जीता है? तो आंसर होगा आईआईटी रुड़की के जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग के असिस्टेंट प्रोफेसर है उन्होंने, उनका नाम है शैलेश गोविंद। फिर बताइए विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस ये 15 जून को मनाया जाता है। इसकी थीम थी न्याय तक पहुंच, एक्सेस टू जस्टिस। एक international day of older person भी होता है जो 1 अक्टूबर को मनाते हैं। अभी आयुष मंत्रालय ने किस नाम से एक एप्लीकेशन को लॉन्च किया? नमस्ते योग नाम से। योग के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए भी आपको पता है ना, 21 जून को हम मनाएंगे इंटरनेशनल योगा डे। और वैसे आयुष मंत्रालय के राज्य मंत्री हमारे श्रीपद येसो नायक। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला सेशन। देखिए सेशन अच्छा लगा है इसे लाइक ज़रूर करना और शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ में। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाना और देखना कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन आपके सामने।